अध्यक्ष महोदाए भारत के महान कुट नितिग्य आचार्य चानक्य ने सदियों पहले कहा था कालाती क्रमात काल एव फलम पिवती जब सही समय पर सही कारिय नहीं किया जाता तो समय ही उस कारिय की सभलता को समाप्त कर देता है सयुक्त राश को खुद को प्रासंगिक बनाए रखना है तो उसे अपनी इफेक्टिवनेश को सुधारना होगा रिलाइबिलिटी को बढ़ाना होगा यूएन पर आज कई तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं इन सवाल को हमने क्लाइमेट क्राइसिस में देखा है कोवीड के दोरान देखा है दुनिया के कई हिस्सों में चल रही प्रोक्सी वार आतंगबाद और अभी अफगानिस्तान के संकट ने इन सवालों को और गहरा कर दिया है कोवीड के ओरिजिन के संदर्व में और इज अब डूइंग बिजनेस रैंकिंग को लेकर वैश्विक गवरनेंस से जुड़ी संस्ताओं ने बसकों के परिशन से बनी अपनी विश्वर से ज़ता को नुक्षान पहुचाया है यह आवशक है कि हम विएन को ग्लोबल आर्डर ग्लोबल लॉस और ग्लोबल वैल्यूज के समरक्षन के लिए निरंतर सुद्रट करें मैं नोबल पुरस्कार विजेता गुर्देव रबिंद्रनाथ तगोर जी के शब्दों के साथ अपनी बात समाप्त कर रहा हूँ शुभो कर्मपोथे धोरो निर्भयोगान शौब दुर्बल सौन्योष होक अबोशान अर्थात अपने शुभ कर्मपत पर निर्भीक होकर आगे बढ़ो सभी दुर्बलताएं और संकाएं समात हो ये संदेश आज के संदर्व में सयुक्त रास के लिए जितना प्रासंगिक है उतना ही हर जिम्मेदार देश के लिए भी उतना ही प्रासंगिक है मुझे विश्वास है हम सबका प्रास विश्व में सांती और सवहार्द बढ़ाएगा विश्व को स्वस्थ सुरक्षित और सम्रद्य बनाएगा